Johar Hazaribagh, मैं फैज़ अनवर, आप देख रहे हैं Johar Hazaribagh. हम लोग आए हैं रसोईया धमना गांव और इस गांव के जो अर्पित हैं, इन्होंने UPSC UPSC में जैसे आईएएस का होता है, आईपीएस का होता है, उसी तरह से सेंट्रल जियोलॉजिकल सर्विसेज UPSC में रैंक 21 निकाला ऑल इंडिया। आइए जानते हैं आखिर ये कौन सा सर्विसेज है। तो सबसे पहले आपको बहुत बहुत बधाई, और ये क्या होता है, किस सर्विस में आपने UPSC में रैंक ऑल ओवर इंडिया में 21 निकाला है?
जैसे UPSC के अंदर अंतर्गत बहुत सारी सर्विसेज होती है, उसमें से एक प्रतिष्ठित सर्विस है केंद्रीय भूवैज्ञानिक सेवा, जो
हाँ। अच्छा, तो क्या आप जिओ साइंटिस्ट बन गए हैं?
यस, जिओ साइंटिस्ट और जियोलॉजिस्ट।
क्या बात है। देखिए, इस गांव से एक जियोलॉजिस्ट और जिओ साइंटिस्ट हम कह सकते हैं। आप जानते हैं इनकी कहानी की कैसे तैयारी की और रैंक 21 निकालने में इन्होंने कितनी मेहनत की। तो अर्पित जी, आपने कैसे पढ़ाई शुरू की, स्टार्टिंग से हम लोग जानना चाहेंगे।
मेरी स्कूलिंग की जो पढ़ाई है वो चुरचू ब्लॉक से हुई है।
हम्म।
एक स्कूल है छोटी सी, रोशनी धुरो उच्च विद्यालय चुरचू।
हम्म।
उसके बाद जो इंटरमीडिएट की पढ़ाई मैंने करी है वो सेंट कोलम्बस कॉलेज हज़ारीबाग से करी है।
अच्छा।
और फिर 2016 में मैंने स्नातक की पढ़ाई सेंट कोलम्बस कॉलेज से ही करी है विथ जियोलॉजी ऑनर्स।
हम्म। हम्म।
और फिर 2019 में एक एंट्रेंस टेस्ट होता है फॉर एडमिशन इन आईआईटीज़, तो उस परीक्षा में मैंने All India Rank 93 क्लियर करा था।
अच्छा, मतलब आईआईटी के लिए आपने All India Rank 93, तो कितना टफ होता है वो परीक्षा जो आपने दिया था?
उसके बाद यस यस उस या टफ तो होता है, उसमें करीब आ, बहुत अच्छे खासे कैंडिडेट्स अप्लाई करते हैं फॉर हायर स्टडीज़, तो या वो तो टफ होता है।
हम्म।
उसमें से मेरा जो रैंक था वो 93 था। उसके पश्चात मुझे आ, बहुत सारे आईआईटी से ऑफ़र मिला एडमिशन एडमिशन लेने के लिए।
हम्म। हम्म।
वैसे आईआईटी जहाँ पे जियोलॉजी की पढ़ाई होती है, जैसे खड़गपुर, मुंबई, धनबाद, भुवनेश्वर, पर मैंने आईएसएम धनबाद को चूज़ करा।
हम्म। हम्म। तो आईएसएम धनबाद क्यों चुना आपने?
या एक प्रतिष्ठित ऑर्गेनाइजेशन है और ये हमारे ही राज्य में है और
घर से नज़दीक था इसीलिए क्या?
नहीं नहीं ऐसा कुछ नहीं है, ये बहुत ज़्यादा प्रतिष्ठित है।
<laughs> अच्छा, लेकिन इससे भी बड़े बड़े, आप बॉम्बे का नाम ले रहे हैं आप और दिल्ली का नाम ले रहे हैं तो हाँ।
और नहीं पर पर अगर माइंस एंड मिनरल्स के क्षेत्र की बात करें, माइंस एंड मिनरल सब्जेक्ट का, तो ये मतलब सबसे टॉपर है भारत में, भारतवर्ष में।
हम्म। अच्छा, और आपका सब्जेक्ट भी वो जियोलॉजी था इसीलिए और आपको मतलब बेस्ट मिला आपके हिसाब से।
यस, जियोलॉजी था। यस, बेस्ट।
तो फिर क्या रहा आईएसएम में, आईआईटी में कितना दिन पढ़ाई किया और उसके बाद फिर क्या हुआ? हम्म।
2019 में मैंने एडमिशन लिया और वो तीन साल का कोर्स है, Masters of Science and Technology in Applied Geology.
हम्म। हम्म। हम्म।
और उसमें से 2019 से 2022 तक मेरी पढ़ाई चली, तो ये तीन साल का कोर्स था।
हम्म। अच्छा, उसके बाद फिर ये जो एग्ज़ाम निकाला इसके लिए कितनी तैयारी की? क्या साथ में तैयारी करते थे जब आईआईटी कर रहे थे उतना ही काफ़ी था या फिर घर में आके वापस यहाँ पे किया?
जब फाइनल ईयर में थे 2022 में, तो तभी से इसके फॉर्म आ जाते ये सर्विस के।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो जब फाइनल ईयर में थे, धनबाद में थे, तभी प्रिपरेशन कर दिया था अपीयरिंग में ही।
अच्छा।
बाकी जो क्लासेस चलते थे फाइनल ईयर के वो भी चल रहा था और ये सर्विस की तैयारी भी चल रही थी।
हम्म।
हालांकि फाइनल जब इसकी रिज़ल्ट पब्लिश हुई, सारे प्रोसेस करके प्रिलिमिनरी, मेंस और इंटरव्यू, तो पिछले बार 2022 में बस एक मार्क से रह गया था।
हम्म। अच्छा मतलब ये सेकंड अटेम्प्ट है आपका?
हाँ, ये बाकी फिर उसी अगले साल अगले साल वाली सर्विस में फाइनली अभी All India Rank 21 के साथ हो गया है।
हम्म। अच्छा तो जैसे ये एग्ज़ाम हम लोग देखते हैं कि UPSC में लोग बहुत सारे कोचिंग्स जाते हैं दिल्ली जाते हैं यहाँ से लोग तैयारी करते हैं। तो क्या वो पैटर्न वही होता है? जैसे प्री हुआ उसके बाद मेंस हुआ उसके बाद इंटरव्यू हुआ इसमें क्या पैटर्न होता है और आपने कैसे तैयारी की इसमें?
जैसे मैंने बताया UPSC के अंतर्गत बहुत सारी सेवाएँ हैं, उसमें से एक ये केंद्रीय भूवैज्ञानिक सेवा है।
हम्म।
तो हमारे इस सेवा में जो परीक्षा जिस तरीके से ली जाती है उसका स्कीम ये है कि इसमें भी तीन स्टेज होते हैं।
हम्म।
एक होता है प्रिलिमिनरी, मेंस और इंटरव्यू स्टेज।
हम्म।
प्रिलिमिनरी में दो पेपर होते हैं हमारा। एक पहला पेपर होता है जनरल स्टडीज़ का, सौ मार्क्स का होता है, उसको क्वालिफाई करना एसेंशियल है।
हाँ। हम्म।
उसके बाद पेपर सेकंड होता है, वो होता है जियोलॉजी एंड हाइड्रोजियोलॉजी का, वो तीन सौ मार्क्स का होता है।
हम्म।
टोटल चार सौ मार्क्स का प्रिलिमिनरी होता है।
हम्म।
इसको जो कैंडिडेट क्वालिफाई करते हैं वो फिर मेंस स्टेज में जाते हैं।
हम्म।
उसमें से चार पेपर्स होते हैं, paper one to four, one to three geology होता है और फोर्थ पेपर हाइड्रोजियोलॉजी होता है।
हम्म।
सारे पेपर 200 मार्क्स के होते हैं। यहाँ पे हमें दो चूज़ करना रहता है कि either we are applying only for geologist और either we are applying for both geology and hydrologist.
हम्म। हम्म।
उसके बाद फिर जिस जो कैंडिडेट जियोलॉजी मेंस क्वालिफाई करते हैं, एक सर्टेन कट ऑफ होता है, तो क्वालिफाई करने के बाद उन्हें इंटरव्यू के लिए बुलाया जाता है धौलपुर हाउस शाहजहाँ रोड में जो अवस्थित है।
हाँ। यहाँ पे आईपीएस या आईएएस का इंटरव्यू चलता है सेम।
हाँ, वो सब कुछ सेम है। चेयरपर्सन एवरीवन जो UPSC के एक मेंबर होते हैं वो लीड करते हैं चेयरपर्सन को, बाकी subject expert from all around the country चार या पाँच रहते हैं पैनल में, वो 200 मार्क्स का इंटरव्यू होता है।
हम्म। हम्म।
और फिर फाइनली ये तीनों के मार्क्स हमें ऐड होते हैं, प्रिलिमिनरी, मेंस और इंटरव्यू। फिर फाइनली कटअप बनता है, उसके बाद से रिजल्ट पब्लिश होती है।
हम्म। हम्म। तो फिर इसके लिए आपने बता तो दिया प्रोसेस कैसे है।
हम्म।
कितनी तैयारी की? आपने बताया कि आई I T I S में जब थे तो फ़र्स्ट अटेम्प्ट दिया तो एक मार्क्स से रह गया। उसके बाद फिर क्या रहा आपने कितना मेहनत किया आके यहाँ पे?
या जब पहली बार जब रिजल्ट आया, जब मैंने मार्कशीट देखा खुद का, एक मार्क्स से रह गया तो बहुत
हम्म। तो उस टाइम थोड़ा भरोसा हुआ कि आगे भी तो हो जाएगा ऐसा?
यस, वो पिछले बार भी लग रहा था कि हो जाएगा, बट फाइनली एक मार्क्स से रह गया तो बुरा तो लगा।
हाँ। हम्म।
उसके बाद फिर फाइनली घर पे ही रह के एक साल खुद से फिर से मेहनत करा, क्योंकि सब कुछ पता चल गया था प्रोसेसेस, और कॉन्फिडेंट था कि पहली बार में अगर इतना करीब पहुंच गए तो अगले बार तो और अच्छे से करेंगे तो पहुंच जाएंगे।
हम्म। हम्म।
तो फाइनली घर पे रह के अच्छे से रूटीन बना के पढ़ा और फिर फाइनली हो गया।
तो रूटीन के बारे में हम लोग जानेंगे दर्शक बहुत लोग हैं तैयारी भी करते हैं। क्या कोचिंग लिया आपने ऑनलाइन सपोर्ट लिया या फिर घर में ही सेल्फ स्टडी कितना किया कैसे किया? हम्म।
आ, नहीं, मैंने आ, कोई भी कोचिंग नहीं लिया है, कहीं भी कोई भी बाहरी ऑर्गेनाइजेशन ऑर्गेनाइजेशन से मैंने कुछ भी सपोर्ट नहीं लिया, आइदर ऑनलाइन और ऑफलाइन, नथिंग।
हम्म।
मैंने खुद से सेल्फ स्टडी करी घर पे रह के।
हम्म।
और जो एक जनरल रूटीन होता है कि दिन में जितनी इच्छा होती उतना पढ़ा मैंने, ऐसा कोई फिक्स नहीं था कि मैंने पंद्रह घंटे बीस घंटे पढ़ा। जितनी इच्छा थी, कभी दस घंटे हो जाते थे, कभी दिन भर पढ़ रहे, कभी एक दिन स्किप कर दिया।
अच्छा।
तो एक जनरल कैंडिडेट जैसा करता है, नॉर्मल ह्यूमन बीइंग, वैसे ही करा मैंने और वही था।
तो मतलब मिनिमम दस घंटा तो पढ़ते होंगे रोज।
हाँ, वो एवरेज वो चला जाता होगा।
दस घंटा जाता ही है।
हाँ, मतलब टाइम देख के नहीं, बस पढ़ो। जितना एक टॉपिक जैसे फिक्स कर लिया कि आज ये पेट्रोलॉजी ख़त्म करना है, पेट्रोलॉजी का कोई पर्टिकुलर टॉपिक ख़त्म करना है, मैंने आज वो कर लिया।
हम्म। हाँ। तो मतलब ऐसा दस घंटा आठ घंटा मतलब साल भर ये दिया।
हाँ, वो कॉमन है।
तो कहीं बीच में ऐसा डिस्ट्रैक्शंस आपको लगा कि हाँ घर पे रह के कोई डिस्ट्रैक्ट कर रहा है, कुछ काम के लिए शादी हो गया, पार्टी हो गया, इन सब चीज़ों में इसको कैसे आपने टैकल किया सारी चीज़ों को?
हाँ, कॉमन। नहीं, वैसे छोटे मोटे इंसिडेंट तो हुए, बट वो उतना अफेक्ट नहीं हो पाया।
हम्म।
घर में जो मम्मी पापा भाई है, बहुत ज़्यादा सपोर्ट मिला, तो वैसा कुछ दिक्कत नहीं हुआ।
हम्म। हम्म। कोई प्रॉब्लम नहीं, डिस्ट्रैक्शंस कुछ नहीं आया।
मतलब मेरी पढ़ाई में नहीं, मेरे पढ़ाई में कुछ डिस्ट्रैक्शन नहीं आने दिया इन्होंने।
हम्म।
तो
तो इस एज में जैसे आप हैं अभी चौबीस साल आप बता रहे हैं, हम लोग देखते हैं कि आज के युवा जो हैं वो नशा में जा रहे हैं, दोस्ती आ रहे हैं, बहुत घूमना ये सब करते हैं। आपके क्या फ्रेंड सर्कल हैं, कैसे हैं, कहाँ घूमते हैं?
मेरे जो फ्रेंड्स सर्कल है, मतलब जैसे हमने आईएसएम से पढ़ाई करी है, तो वो एक प्रतिष्ठित ऑर्गेनाइजेशन है।
हम्म हम्म
तो जो मेरे दोस्त लोग हैं, मतलब एक हमारा एक बहुत अच्छा सर्कल है, हम लोग नॉलेज शेयर करते हैं, वैल्यूएबल नॉलेज शेयर करते हैं।
हम्म हम्म
तो बाकी जो मेरे गांव के दोस्त हैं वो भी अच्छे हैं, सब अपने अपने काम में बिज़ी है, तो ठीक है, सब कुछ है।
हम्म। तो मतलब कितना टाइम देते हैं आप? आपसे कुछ तैयारी करें तो दोस्तों के साथ कितना टाइम देते हैं, ये जानना चाह रहे हैं।
हाँ, जब ये इस साल जब तैयारी कर रहे, पिछले साल जब तैयारी कर रहे थे तो उतना वक्त नहीं दे पाया।
हाँ। हाँ। हम्म। हम्म।
अपने रूम में हम अपने पढ़ने में बिज़ी रहते थे, तो बस कभी कभार मिल लेते थे और बस।
हम्म। हम्म। और इसके अलावा पढ़ाई के अलावा कुछ हॉबीज़ ऐसा कुछ नया?
हाँ, हॉबीज़ है, फेसबुक पे मैंने एक पेज बनाया है जियोलॉजी से रिलेटेड, उसका नाम है यस, वो 2016 में ही बनाया है, हजारीबाग में पढ़ते थे तब।
हम्म। अच्छा। मतलब वो भी जियोलॉजी से ही बनाया रिलेटेड। अच्छा।
उसका नाम है साइंटिलेटिंग ब्यूटी।
अच्छा। अच्छा।
उसमें मोर देन फोर्टी थाउजेंड फॉलोअर्स है ऑल अराउंड द ग्लोब.
अच्छा।
उस पर हम जियोमॉर्फोलॉजिकल लैंडफॉर्म शेयर करते हैं ऑल अराउंड द ग्लोब, लाइक कहाँ पे कौन सा माउंटेन है, कौन सा डेस्टिनेशन है जो जियोलॉजी से रिलेटेड है, लैंडफॉर्म है।
अच्छा। अच्छा। मतलब सोशल मीडिया का भी यूज़ जो है वो इन्फॉर्मेशन के लिए यूज़ किया है ना, वो आपकी पढ़ाई के लिए भी काम आ गया और दूसरों के लिए भी काम आया है।
हाँ। हाँ, बहुत काम आ गया। इवन मैंने इंटरव्यू में भी बताया उनको, जब उन्होंने पूछा कि आपकी हॉबी क्या है, मैंने ये बताया, तो वो भी खुश थे यार, बहुत अच्छी बात।
अच्छा। हाँ। तो देखिए किस तरह से मतलब अपने हॉबीज़ को जो है वो अपना स्किल बनाया और ये बहुत अच्छी बात बताई इन्होंने कि फोर्टी थाउजेंड फॉलोअर्स हैं और उसमें जिओ साइंटिस्ट से रिलेटेड जो चीज़ है वो डालते हैं। तो अब क्या है, आप कब जाएंगे, ज्वाइन करेंगे और घर में क्या लग रहा है सबको, मतलब इस पोस्ट के लिए आपको?
यस, अभी अ, कुछ प्रोसेसेस है, अभी लाइक वेरिफिकेशंस प्रोसेसेस बाकी है, तो वो उसमें दो तीन महीने का वक्त लग जाएगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
उसके बाद फाइनली जून के करीब मुझे लगता है पोस्टिंग मिलेगी।
ज्वाइनिंग होगी। हम्म।
और यस, सब खुश है, घर में सब खुश है, गांव में सब खुश है, बहुत लोगों ने विश भी करा, अच्छा तो लग रहा है।
बिल्कुल। तो जैसे आप बताया कि आपने कि चुरचू में आप पढ़ते थे कि स्कूल में टेंथ तक पढ़ा वहाँ पे, तो वहाँ चुरचू हम लोग जानते हैं कि जंगली क्षेत्र है और अ, मतलब जंगल बहुत ज़्यादा है, पहाड़ है, बहुत कम आबादी भी है और एक नक्सल प्रभावित क्षेत्र था पहले।
हम्म।
वहाँ जब गए तो क्या वहाँ पे सोचा था कि करियर में आगे जाके ये बनेंगे या फिर कुछ और दिमाग में चल रहा था?
नहीं, जब वहाँ पे गए थे तो जैसा कि आपने बताया कि वो अत्यंत पिछड़ा क्षेत्र था, अभी भी है पर पहले बहुत था, वो एक्सट्रीमिस्ट माओइस्ट अफेक्टेड एरिया था, इवन बिजली भी नहीं थी, लालटेन में हम लोग पढ़ाया करते थे।
हम्म।
और जब थे वहाँ तो तो कुछ समझ में नहीं आ रहा था, मतलब ऐसे एक तो उतने पिछड़े क्षेत्र में गए, रह रहे, पढ़ रहे थे, बस सरकारी स्कूल से पढ़ाई करी है मैंने।
हम्म।
उसके बाद सिक्स क्लास से मैंने प्राइवेट स्कूल थी, वहाँ मैंने ज्वाइन करा।
हम्म।
तो उस वक्त तो कुछ ऐसा पता नहीं चला कि क्या करना है फ्यूचर में, बस सब लोग की तरह हाँ, मुझे इंजीनियर बनना है, मुझे साइंटिस्ट बनना है, पता नहीं है बट हाँ बनना था।
एग्जैक्टली क्या करना वो पता नहीं था।
नहीं, वो बिल्कुल पता नहीं था। और टेंथ में आ, मैंने ब्लॉक मतलब ब्लॉक में मैंने बहुत अच्छे मार्क्स लाए थे, चुरचू ब्लॉक में 83 के करीब, 83 परसेंट के करीब।
अच्छा। हम्म।
उसके बाद साइंस ले लिया, उस समय भी कुछ आइडिया नहीं था क्या करना, बस साइंस ले रहे तो मेरे को भी लेना है साइंस।
हम्म।
और जब ट्वेल्व मैंने क्वालिफाई करा तो ट्वेल्व में मैंने बहुत अच्छी पढ़ाई करी, लेकिन मार्क्स मेरे हिसाब से नहीं आया, वो अराउंड सेवेंटी परसेंट आया।
हम्म। अच्छा।
तो उस वक्त लगा कि उस वक्त ना मुझे फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथ्स से मेरा इंटरेस्ट ख़त्म हो गया, लाइक इतना पढ़ने के बाद भी मतलब नहीं आ रहा है।
अच्छा, ट्वेल्थ के बाद मार्क्स कम आ गया। हाँ।
तो फिर फिर घर में कुछ लोग थे, जैसे मेरे बड़े भैया थे, उन्होंने सजेस्ट करा जियोलॉजी के बारे में।
हम्म।
मैंने कुछ पेपर्स में भी पढ़े कि जियोलॉजी एक अच्छी सब्जेक्ट है, वहाँ पे करियर बनाए जा सकते हो, और इवन हमारे राज्य में एक इतनी प्रतिष्ठित ऑर्गेनाइजेशन है, इंस्टीट्यूट है, तो क्यों ना इसकी तैयारी की जाए। तो फिर ग्रेजुएशन में जब मैंने एडमिशन लिया तो मैंने जियोलॉजी के साथ लिया, जियोलॉजी ऑनर्स के साथ लिया।
फिर वहाँ से फिर आपका चेंज हो गया है कि साइंटिस्ट बनना है, UPSC देना है, वहाँ से दिमाग में।
हाँ, वहाँ से फिर वो हाँ, वहाँ से डिसाइड हो गया कि अब करियर बनाना है तो जियोलॉजी में ही बनाना है।
हम्म, बिल्कुल।
तो ऐसे था।
तो देखिए यही इनकी कहानी है। अब चुरचू जैसे जगह से पढ़ के आए हैं, लेकिन अभी आखिरी जो इनकी एडुकेशन थी वो आईआईटी से थी, आईआईटी आईएसएम धनबाद से, और उसके बाद फिर जिओ साइंटिस्ट अब बन गए हैं। तो UPSC जो एग्ज़ाम होता है उसी के थ्रू ये एग्ज़ाम होता है, सेंट्रल जियोलॉजिकल साइंटिस्ट सर्व कुछ एग्ज़ाम होता है ना, Service, central geological service ना।
service.
तो इसमें ऑल ओवर इंडिया से बीस पच्चीस हज़ार लोग तो देते ही होंगे एग्ज़ाम, बीस पच्चीस हज़ार लोग देते हैं, उसमें रैंक ट्वेंटी वन आया है इनका, और बहुत बड़ा है। यहाँ पे आईएएस में All India Rank twenty one लाना बहुत बड़ी बात है, यहाँ पे आईपीएस में बहुत बड़ी बात है। उसी तरह से इसमें भी जियोलॉजिकल जो सेंट्रल जियोलॉजिकल सर्विस है, इसमें भी रैंक ट्वेंटी वन लाना एक बहुत बड़ी बात है। डेढ़ सौ दो सौ लोग ही सिलेक्ट होते हैं और साइंटिस्ट जाके बनते हैं। तो आज जो हम लोग आए हैं इनके गांव में, और खुशी का तो माहौल है ही पूरे गांव में, सब लोग जान गए हैं कि हाँ ये अब वहाँ पे चले गए हैं। जाते जाते आज के युवा को क्या मैसेज देंगे आप, क्या बोलना चाहेंगे जो अभी तैयारी कर रहे हैं UPSC की, एसएससी की, सीजीएल की, सबकी तैयारी कर रहे हैं?
हाँ, पहला चीज़ तो ये है कि उनको एक लक्ष्य निर्धारित करना चाहिए कि एग्जैक्टली में उनको करना क्या है।
हम्म।
ऐसा नहीं है कि अगर उनके घर या रिश्तेदार में कुछ लोग अगर वो कर रहे तो हम भी वो करें।
हम्म।
वो उन पे डिपेंडेंट, खुद पे डिपेंडेंट होना चाहिए कि हमको ये करना है।
हम्म।
फिर उसी प्रकार से अगर वो उसकी तैयारी करे, अगर एक बार में सफलता नहीं मिली कोई बात नहीं, फिर से प्रयास करे, तो अगर वो लगे रहते हैं, सेल्फ कॉन्फिडेंट है, ऑनेस्ट है, तो मुझे लगता है वो क्लियर कर सकते हैं।
हम्म।
और एक और चीज़ कहना चाहते हैं कि ये जो जियोलॉजी सब्जेक्ट है, इस सब्जेक्ट की और बहुत कम लोगों का इंटरेस्ट है।
हम्म। हम्म।
अधिकतर लोग फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ, बायोलॉजी के पीछे जाते हैं।
हम्म।
तो एक चीज़ हम ये सजेस्ट करना चाहेंगे कि जो लोग अभी ट्वेल्थ में हैं, इंटरमीडिएट में हैं, अगर उनको एक अगर उनको एक अलग क्षेत्र में अगर करियर बनाना है तो सजेस्ट हम करना चाहते हैं कि वो जियोलॉजी लेके पढ़े, इसमें बहुत ज़्यादा स्कोप है।
जियो बिल्कुल।
और जैसे कि हर हर एक को पता है कि झारखंड में भारत का more than forty five percent mineral resources है, फिर भी झारखंड बहुत पिछड़ा हुआ है।
हम्म। हम्म। जियोलॉजिस्ट बहुत चाहिए मतलब, है ना?
तो अगर यस, अगर इस स्टेट से अगर ऐसे जियोलॉजिस्ट बन के निकलते तो फ्यूचर में झारखंड के लिए हेल्पफुल है।
बिल्कुल। तो देखिए अभी इनके पास वापस आएंगे, इनकी मम्मी यहाँ बैठी हुई हैं, आइए जानते हैं उनसे कि वो कितना खुश है यहाँ पे, यही गांव के अपने घर के बाहर बैठी हुई हैं।
तो
तो चाची ये बताइए, UPSC बन गया है, आप कहाँ तक पढ़ाई की थी?
हम तो एक ज़रा भी पढ़ाई नहीं किए हैं, नहीं पढ़े हैं।
कुछ नहीं पढ़े हैं, लेकिन बेटा को UPSC में भेज दिए इतना।
हाँ भेज दिए बस आप लोग कृपा रहे तो और आगे बढ़ेगा।
आपका ही कृपा, आप कितना मेहनत किए इसके पीछे।
<laughs> मेहनत तो किए हैं, बहुत मेहनत किए हैं, हम भी किए हैं, पापा भी किए हैं, इसका भाई भी किया।
हम्म।
जहाँ तक चल बना तहाँ तक बहन लोग भी किया है।
हम्म।
हम लोग ऐसे भी गरीब आदमी हैं तो मने है कि व्यवस्था तो करना पड़ेगा ना सब कुछ।
बिल्कुल। तो अब कैसा लग रहा है इसका रैंक 21 लाया है पूरा?
बस बहुत बहुत खुश हैं हम लोग और भगवान को भी बहुत बहुत धन्यवाद करते हैं कि मेरा बेटा इतना अच्छा अथी पर रैंक पर आ गया है, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
हम्म। बिल्कुल। तो साथ में जाइएगा अब इसके दिल्ली इंटरव्यू में जब जाएंगे आप, तो इंटरव्यू हो गया है, सब कुछ हो गया है, ज्वाइनिंग में आप जाएंगे, है ना?
हाँ जाएँगे, काहे नहीं जाएँगे। हाँ जाएँगे जाएँगे। हाँ ज्वाइनिंग में जाएँगे।
तो आप जानते हैं जिओ साइंटिस्ट क्या होता है?
हम जानते हैं, भले नहीं पढ़े लेकिन जानते हैं भू भूगर्भ धरती के अंदर क्या क्या है उसका ही चेकिंग करेगा।
क्या होता है? क्या होता है? हाँ। ओ, मतलब बेटा ने पढ़ाया है पूरा आपको भी।
हाँ।
<laughs> चलिए, तो यही है इनकी माँ जी, अब काफ़ी खुश है, इनका बेटा जो है अब जिओ साइंटिस्ट बन जाएगा और अब इनको भी इसके बारे में पता है, अब ये भी जानकारी ले रही हैं।
मने हाँ।
तो गांव में देखिए, जिस गांव में आए हैं वहाँ पे खुशी का माहौल है, इसीलिए हम लोग आज आ गए थे अर्पित साहू से मिलने के लिए, जिसने UPSC में All India Rank 21 निकाला है। जियो, जिओ साइंटिस्ट, जियोलॉजिस्ट, जियोलॉजिस्ट बोल सकते हैं, मतलब जो UPSC का जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया का होता है एग्ज़ाम, उसमें इन्होंने निकाला है।
सब कुछ करते हुए निकला है, खेती में भी काम किया, बाड़ी में भी काम किया, रोपा भी रोपा, बिहन भी कबारा है और पढ़ाई भी किया है।
हाँ। अच्छा। तो पूरा एक्सपीरियंस गांव का है, है ना?
हाँ पूरा है, ये सब कुछ नहीं जानता है करने के लिए।
नहीं तो जियोलॉजिस्ट को तो आप फील्ड में उतरना पड़ेगा।
अब मेरा बड़ा बेटा कुछ नहीं जानता है, खाली बस इंजीनियर बनल है, वो करता है काम।
<laughs> किसान बन गया जियोलॉजिस्ट, है ना?
हाँ किसान भी बन हाँ किसान बन के है सो जियोलॉजिस्ट किया। हाँ।
बिल्कुल। तो देखिए यही है आज, अ, कह सकते हैं इनको। अब जैसे द- मम्मी बता रहे थे आपकी सारा कुछ आप जानते हैं, वो अ, खेती में करना ये करना, तो क्या वो पढ़ाई में कुछ ऐसा हैम्पर नहीं हुआ आपको वो सब करने में साथ?
नहीं, ऐसा नहीं है कि मतलब एक दिन का चौबीस घंटा होता है तो चौबीस घंटा पढ़ाई किया जाए, ऐसा नहीं है।
हम्म।
जब घर पे कुछ काम रहते तो काम भी किया, काम में भी अच्छा लगता है, थोड़ा मन भी बढ़ता है, स्ट्रेस भी कम होता है, तो सब कुछ किया है गांव में रहते हुए।
हम्म। बिल्कुल।
तो यही थे अर्पित साहू, हम लोग बात कर रहे थे अर्पित साहू जी से। बरही के एक गांव है धमना, धमना आप रसोईया धमना बोल सकते हैं, छोटी बरही भी बोल सकते हैं, और वहीं पे ये रहते हैं।
रसोईया धमना।
हज़ारीबाग में पढ़ाई की, चुरचू में पढ़ाई की, उसके बाद फिर UPSC में चले गए।